हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम देखेंगे wrap widget क्या होता है और उसे कैसे यूज करते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए अब समझते हैं हम wrap widget को यूज़ कैसे करते हैं, पर उससे पहले हम ये समझते हैं हम wrap widget को यूज़ क्यों करते हैं। तो चलते हैं पावर पॉइंट में और इसको डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं पावर पॉइंट में। तो देखिए, अगर हम बहुत ही सिंपल टर्म्स में बात करें, आपका ये एप्लीकेशन है, ओके, और यहाँ पे आप अपने विजेट्स को एक हॉरिजॉन्टल फैशन में अलाइन करना चाहते हो, तो उसके लिए आप क्या करोगे, सिंपली अपना रो विजेट बनाओगे और इसके अंदर अपने विजेट्स पास ऑन कर दोगे। आपके बात बिल्कुल सही है। तो मान लीजिए आपको यहाँ पे दो विजेट आपने इंप्लीमेंट कर दिए और जो हमारा टोटल स्क्रीन साइज था वो था मान लीजिए हमारा 400 पिक्सल्स विथ में, और आपने जो यहाँ पे विजिट इंप्लीमेंट करी है मान लीजिए हमारे थे 150 पिक्सल्स विथ में, ओके। तो यहाँ पे आपने टोटल विथ कितनी यूज कर ली, 300 पिक्सल्स। लेकिन अगर आप यहाँ पे अपना तीसरा विजिट भी यूज करोगे जिसकी हमारी विथ होगी अगर 150, तो टोटल विथ आपकी यहाँ पे 450 हो जाएगी, ओके। लेकिन यहाँ पे जो हमारी स्क्रीन की टोटल विथ थी वो आपकी 400 थी, तो यहाँ पे आपको ओवरफ्लो एरर मिल जाएगा, ओके। अब ये मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, यहाँ पे मैं वीडियो सिलेक्ट करता हूँ और आपको प्ले करके शो करता हूँ। तो इसको करते हैं प्ले। देखिए यहाँ पे हमने अपना रो विजिट इंप्लीमेंट किया और उसमें हमारे दो चिल्ड्रन है। अगर हम इसको कॉपी करके जो हमारा सेकंड विजिट है प्लेस करेंगे तो यहाँ पे आपको ओवरफ्लो एरर मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पे हमने विजिट्स को एक हॉरिजॉन्टल फैशन में अलाइन किया और जो हमने यहाँ पे विजिट्स यूज किए हैं उनकी टोटल विड्थ हमारी स्क्रीन की विड्थ से ज़्यादा है, तो हम ऐसे इसको यूज नहीं कर सकते। तो इस फंक्शनलिटी को अचीव करने के लिए हम यूज करते हैं अपना wrap widget का। तो wrap widget क्या करता है, अगर हमारे पास यहाँ पे रो में स्पेस नहीं है तो सिंपली जो भी विजिट आप यहाँ पे प्लेस करना चाहते हो उसको नेक्स्ट लाइन में प्लेस कर देगा। तो अब इसके अंदर जो प्रॉपर्टीज होती है उनको चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहला चिल्ड्रन, ये एक लिस्ट होती है, जो भी विजिट आप इसके अंदर कोड करने वाले हो सिंपली आप इसमें वो पास ऑन कर सकते हो। अगली प्रॉपर्टी होती है हमारी डायरेक्शन। अगर आप इसे एक्सिस डॉट हॉरिजॉन्टल सेट करोगे तो आपको रो की तरह बिहेव करेगा। अगर आप इसे एक्सिस डॉट वर्टिकल सेट करोगे तो यहाँ पे आपको एक कॉलम की तरह बिहेव करेगा। उसके बाद अलाइनमेंट प्रॉपर्टी, मतलब जो भी इसकी मेन एक्सिस होगी आप उसमें किस तरीके से अलाइनमेंट चाहते हो, सेंटर चाहते हो, स्टार्ट चाहते हो, स्पेस इवनली चाहते हो, स्पेस बिटवीन, अराउंड बिटवीन, और जितनी भी हमें रो और कॉलम के साथ प्रोवाइड होती है। यहाँ पे अलाइनमेंट प्रॉपर्टी आपकी काम करती है मेन एक्सिस अलाइनमेंट की तरह और रन अलाइनमेंट काम करती है आपकी क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट की तरह, जो हमारी रो और कॉलम में होती है। देन उसके बाद स्पेसिंग प्रॉपर्टी, इसमें क्या होता है, देखिए जो भी आपकी मेन एक्सिस है उसमें हमारे जो विजिट्स हैं उनके बीच में आपको कितना स्पेसिंग चाहिए। देन उसके बाद रन स्पेसिंग प्रॉपर्टी, जो भी हमारी क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट है और उसमें जो विजिट्स हैं उनके बीच में कितना स्पेस होना चाहिए, ओके। तो अब चलते हैं वीएस कोड पे और इसके कोडिंग पार्ट को डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं वीएस कोड पे। यहाँ हमने क्या किया, बॉडी के अंदर यूज किया अपना कॉलम विजिट, ताकि हम यहाँ पे विजिट्स को एक वर्टिकल फैशन में अलाइन कर पाए। देन हमने यहाँ पे सिंपली अपना टेक्स्ट विजिट यूज किया और यहाँ पे हमने अपनी रो बनाई है जिसमें सिंपली अपने ये दो विजिट्स प्लेस ऑन किए। ये चिप विजिट नीचे मैंने कोड किया, ये देखिए इसके अंदर सिंपली अपना हम टेक्स्ट पास कर रहे हैं और ये हमें इस टाइप का कंटेनर प्रोवाइड कर दे रहा है, ओके। तो यहाँ पे हमने दो चिप्स पास ऑन करी है जो आपको यहाँ पे शो हो रही है। तो यहाँ पे भी कोई भी इशू नहीं है, लेकिन जैसे ही आप इस सेकंड चिप को कॉपी करके इसमें पेस्ट करोगे यहाँ पे आपको ओवरफ्लो एरर शो अप हो जाएगी।
ये देखिए ओके तो इसी फंक्शनैलिटी को अचीव करने के लिए हम यूज़ करते हैं अपना Wrap widget. ये क्या करेगा, अगर ये वाला विजिट इस रो में फिट नहीं हो पा रहा है तो सिंपली इसको यहाँ नीचे प्लेस ऑन कर देगा। तो इस कोड को करते हैं अनकमेंट, जहाँ हमने अपने Wrap widget को यूज़ किया, और यहाँ पे मैं एक साइज बॉक्स यूज़ कर लेता हूँ ताकि आपको रो और Wrap widget के बीच में थोड़ी स्पेसिंग मिल जाए। हाइट ले लेते हैं यहाँ पे 300 और इसको करते हैं यहाँ पे सेव। तो अब यहाँ पे आपको नीचे अपना Wrap widget शो होगा और यहाँ पे आपको कोई भी ओवरफ्लो एरर शो अप नहीं होगी। यहाँ पे क्या होगा, अगर हमारा विजिट इस रो में नहीं आ पा रहा है तो सिंपली इसको ये नेक्स्ट लाइन में प्लेस ऑन कर देगा। ओके, और इसके अंदर जो चिल्ड्रन प्रॉपर्टी होती है इसके अंदर आपको जो भी विजिट यहाँ पे शो कराने वो पास ऑन करने होते हैं। उसके बाद अलाइनमेंट प्रॉपर्टी के अंदर जो भी इसकी मेन एक्सेस अलाइनमेंट है वहाँ आपको कैसा अलाइनमेंट चाहिए, तो अभी हमने इसको रो यूज किया है तो हमारी मेन एक्सेस हो जाएगी हॉरिजॉन्टल। ओके, तो यहाँ पे अलाइनमेंट को हमने सेट किया है रैप अलाइनमेंट डॉट सेंटर। यहाँ पे आपको ऐसा नहीं लिखना है main axis alignment dot centre, यहाँ आपको लिखना है रैप अलाइनमेंट डॉट सेंटर, मतलब जो भी हमारे विजिट्स हैं वो सेंटर से स्टार्ट होनी चाहिए। उसके बाद रन अलाइनमेंट प्रॉपर्टी, जो भी हमारी क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट है वहां आपको विजिट को कैसे अलाइन करना है, तो यहाँ पे आपको क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट नहीं यूज करना है, यहाँ आपको टाइप करना है रैप अलाइनमेंट। देन उसके बाद स्पेसिंग प्रॉपर्टी, जो भी हमारी मेन एक्सिस है उसमें जो भी विजिट्स हैं उनके बीच में कितना स्पेस होना चाहिए। अगर हम इसको 100 डिफाइन करेंगे तो यहाँ पे आपके जो भी विजिट्स हैं रो में उनके बीच 100 स्पेसिंग आ जाएगी। अब 100 स्पेसिंग यहाँ पे ज़्यादा हो गई है तो इसको करते हैं 30, तब आपको ये एक रो में शो होंगे। ये देखिए अब जितने भी विजिट्स हमारे मेन एक्सिस अलाइनमेंट में होंगे उनमें 30 यूनिट की स्पेसिंग आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। ओके, देन उसके बाद रन स्पेसिंग प्रॉपर्टी, इसमें क्या होता है जो भी हमारे विजिट्स हैं उनका क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट में आपको कितना स्पेस चाहिए, तो अगर इसे करते हैं 30 देन सेव, तो आपकी जो भी वर्टिकल पैडिंग है वो इंक्रीज हो जाएगी। ओके, देन उसके बाद लास्ट में होती है इसकी डायरेक्शन प्रॉपर्टी कि आप Wrap widget को किस तरह यूज करना चाहते हो, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल। ओके, तो अगर हम इस वीडियो को रैप करें कि हम Wrap widget को कैसे यूज करते हैं, सिंपली आपको चिल्ड्रन प्रॉपर्टी के अंदर उसके एलिमेंट पास कर देना जो आप यूआई पार्ट में कोड करना चाहते हो। देन उसके बाद alignment, run alignment, spacing, run spacing और डायरेक्शन प्रॉपर्टी अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आया होगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see you friends, till then be safe and keep learning.